हे गाइस, तो स्वागत है आपका Captain B2 के चैनल में, जहां आज हम फाइनली thunderbolts के ऊपर बात करने वाले हैं। thunderbolts के ऊपर बहुत ही ज्यादा रिक्वेस्ट आई थी उस वक्त जब मैंने ये बताया था कि कैसे MCU के अंदर कैंग डार्क एवेंजर्स या thunderbolts को फॉर्म कर रहा है। सो, इस वीडियो में हम thunderbolts की कॉमिक हिस्ट्री शॉर्ट में जानेंगे, फिर ये जानेंगे कि वो कैसे MCU में आ सकते हैं एंड उनका मोटिव क्या होगा, प्लस ये भी जानेंगे कि उसमें कौन-कौन होने वाला है। इन सब के टाइम स्टैम्प आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे इन केस किसी को ये पता हो कि thunderbolts क्या है एंड वो बस ये जानना चाहते हैं कि MCU वाले thunderbolts में कौन-कौन होने वाले हैं। तो शुरुआत करते हैं थंडरबोल्ट की फर्स्ट अपीयरेंस से, जिसमें हमें पहले ये दिखाया गया था कि वो बेकाबू हल्क को रोक रहे हैं। अब हल्क को रोकने आए हैं तो ऐरे गैरे कैरेक्टर्स तो होंगे नहीं। सो बेसिकली thunderbolts एक ग्रुप है जिसके अंदर हर एक कैरेक्टर के पास कुछ स्पेशल स्किल्स या सुपर पावर्स है, जैसे कि एवेंजर्स की टीम है। लेकिन इसको एवेंजर्स की टीम के जैसे अच्छी समझने की गलती मत कीजिएगा। हालांकि थंडरबोल्ट की हिस्ट्री बहुत ही लंबी है, लेकिन जब पहली बार thunderbolts को फॉर्म किया गया था तो उसको बनाने वाला बैरन ज़ेमो था और उसने अपने मास्टर्स ऑफ एविल को फिर से फॉर्म किया था, जिसमें उसने कई सारे विलन्स को रिक्रूट किया था। लेकिन इसने मास्टर्स ऑफ एविल के जगह अपने टीम का नाम थंडरबोल्ट रखा और सुपर हीरोज वाले काम करने लगा, ताकि वो लोग एक नई पहचान बनाकर एवेंजर्स को रिप्लेस कर दे, क्योंकि उस वक्त ऑनस्लॉट इवेंट के वजह से एवेंजर्स डाउन थे, तो उनकी नामौजूदगी का फायदा उठाकर वो उनकी जगह लेना चाहते थे। बट ऐसे में टीम के कुछ मेंबर्स हीरोगिरी करते करते ये भूल ही गए थे कि वो विलन्स हैं और फिर बाद में वो हीरो ही बनना चाहते थे। लेकिन जेमो उन्हें ब्लैकमेल करता है और कहता है कि अगर तुम मेरे बताए हुए रास्ते पे नहीं चले तो मैं दुनिया के सामने तुम्हारा पोल खोल दूंगा एंड तब देखूंगा कि कितने लोग तुम्हारे सपोर्ट करते हैं। इसको लूजली एवेंजर्स असेंबल सीजन 3 एपिसोड 5 और एपिसोड 6 में कवर भी किया गया है। बट सच्चाई तो ये है कि इतने सालों में thunderbolts बहुत ही ज्यादा बदल गए हैं, जिसमें से जेमो वाली जो थंडरबोल्ट की टीम थी मिलनी वही विलन वाली सोच रखती थी। इसके बाद नॉर्मन ऑसबॉर्न का जो थंडरबोल्ट था उसको तो वो बाद में डार्क एवेंजर्स में ही बदल देता है। बट ओवरऑल देखा जाए तो thunderbolts की टीम ने अच्छा काम भी किया है जब उसके leaders Luke Cage, Winter Soldier या जनरल रॉस जैसे कोई कैरेक्टर हो। सिंपल शब्दों में कहा जाए तो thunderbolts group of super villains है या ऐसे इंडिविजुअल हैं जिन्होंने पास्ट में कुछ कांड किया है जिसकी भरपाई के तौर पे वो कोवर्ट मिशंस में जाते हैं एंड बड़े-बड़े इवेंट में सुपर हीरोज के साइड से भी लड़ते हैं, जिसमें से thunderbolts ने सबसे तगड़ा साथ सीक्रेट इन्वेजन के टाइम में दिया था, जिसके बाद से इस टीम पर सबको एवेंजर्स के जैसे भरोसा हो गया था। बट उस टीम को नॉर्मन ऑसबॉर्न ने लीड किया था, जो कि MCU में होने से रहा क्योंकि वो कैरेक्टर सोनी को बिलोंग करता है, तो MCU में उनका ज्यादा रोल नहीं हो सकता। MCU के अंदर thunderbolts को फॉर्म एंड लीड करेंगे जनरल थर्डियस thunderbolt ross, जिसके नाम से ही आप समझ गए होंगे कि इस टीम का नाम थंडरबोल्ट क्यों होने वाला है। एंड जैसा कि मैंने बताया कि सीक्रेट इन्वेजन में thunderbolts ने झंडे गाड़े थे, जो कि MCU में अभी आने वाला है। thunderbolts पहली बार हमें एवेंजर्स के डाउन होने के बाद दिखे थे, जो कि प्रेजेंटली MCU का सिनेरियो है, जहां एवेंजर्स के कोर मेंबर जैसे कि कैप्टन टोनी, नताशा तो चल बसे हैं, बाकी बचे एवेंजर्स ऑफ द ग्रिड हैं फिलहाल सुकोविया कॉर्ड्स के वजह से। तो ये परफेक्ट मौका है थंडरबोल्ट को MCU में हीरोज के जैसे दिखाने का। भले ही बाद में एवेंजर्स के आते ही टीम फीकी पड़ सकती है, बट तब तक तो वो शाइन कर ही सकते हैं। हम लोग न्यू एवेंजर्स और यंग एवेंजर्स पे इतने बिजी हो गए थे कि thunderbolts की डेवलपमेंट पर किसी का ध्यान गया ही नहीं, जिसकी शुरुआत ब्लैक विडो मूवी से हुई थी। बट क्योंकि वो मूवी लेट से आई थी तो इसके आने का अंदाजा हमें the Falcon and the Winter Soldier में ही हो गया था जब हमने वैल को देखा। बट अगर आप ब्लैक विडो के एंड क्रेडिट को देखें तो उसमें आप देखिएगा कि येलेना पगार बढ़ाने की बात करती है, जिसको सुनते ही वैल बोलती है कि बिल्कुल तुम्हारे साथ मेरी भी पगार बढ़नी चाहिए, जो कि ये दर्शाता है कि इसके ऊपर भी कोई है जो कि जनरल रॉस हो सकता है। वैसे भी जनरल रॉस अभी राफ्ट की देखभाल कर रहे हैं, जो कि कॉमिक्स में थंडरबोल्ट का बेस रह चुका है, क्योंकि यहीं से विलन्स को उठाकर टीम में डाला जाता है। हमें पहले से पता है कि सुपर सोल्जर सीरम के ऊपर रॉस पहले से ही काम करवा रहा था ताकि उसके पास एक पावरफुल आर्मी बने, जो कि उसको राफ्ट में बैठे-बैठे मिल जा रहा है। और अगर आपको याद हो तो जब टोनी कैप्टन को पकड़ने के लिए जाता है सिविल वॉर में, तो वो कहता है कि अगर हम ना आते तो स्पेशल फोर्सेस तुम्हें पकड़ के लेके जाते। अब ये स्पेशल फोर्सेस कौन थे और इतने कैपेबल थे कि आधे एवेंजर्स को हैंडल कर ले, इससे तो हमें ऐसा ही लगता है कि वो thunderbolts की ओर इशारा कर रहे थे। ऊपर से राफ्ट की निगरानी रॉस कर रहा था, जिसके अंदर सुपर विलन्स या फिर ऐसे सुपर हीरोज को रखा जाएगा जो कि लॉ को फॉलो नहीं करेंगे। तो हो सकता है कि यहीं पे वो सेटअप बनाया जा रहा था, जिसका हल्का सा हिंट तो हमें सिविल वॉर में ही मिल गया था। अब जब हम ये जानते हैं कि thunderbolts MCU में आने वाले हैं और उसको कौन फॉर्म करने वाला है, तो चलिए जानते हैं कि इसमें कौन-कौन होगा, जिसमें से सबसे पहला नाम तो बैरन जेमो का होना चाहिए, क्योंकि वो अभी राफ्ट में था, साथ ही साथ कॉमिक्स में उसी ने उसको स्टार्ट किया था, तो उसके बिना तो thunderbolts नहीं ही बनना चाहिए। प्लस अगर आपको याद हो तो वैल ने यहाँ पर जेमो को एज अ फ्रेंड डिनोट किया था, तो हो सकता है कि वो thunderbolts टीम में है, इसीलिए उसको एज अ फ्रेंड डिनोट किया गया था। अब बात करें अगले कैरेक्टर की, तो वो था हमारा कुछ पल का कैप्टन अमेरिका यानी कि यूएस एजेंट, जो कि thunderbolts में होगा, जिसके अंदर सुपर सोल्जर सीरम है, तो उसको आप कैप्टन अमेरिका का एक रिप्लेसमेंट मान सकते हैं thunderbolts के अंदर। फिर बारी आती है येलेना बेलोवा की, जो कि अर्थ में मौजूद बेस्ट ब्लैक विडो है, क्योंकि नताशा रोमानॉफ तो चलती बनी है। अब यहाँ पर तो बहुत ही ग्राउंडेड कैरेक्टर्स अभी तक हमें देखने को मिले हैं, जिसके बाद बारी आती है बिग हिटर्स की, जैसे कि एबॉमिनेशन, जिसको आप लोगों ने Shang Chi the legends of the rings के अंदर भी देखा हुआ था, जहां पर वो वोंग से लड़ रहा था और फिर वो अपने ही पंच से मार खाकर बेहोश हो जाता है, जिसके बाद से वोंग उसको शायद तक राफ्ट ही लेके जाता है, क्योंकि अर्थ में वही एक जगह है जहां पे सुपर पावर वाले विलन्स को रखा जाता है। अब कोई ये ना पूछे कि क्यों यहाँ पर वोंग कॉपरेट या फिर रॉस की मदद कर रहा है, तो मेरे ख्याल से इसके पीछे का कारण बहुत ही सिंपल है और वो ये है कि पवित्र स्थलों को कोई भी सरकारी बाधाओं से बचाने के लिए। क्या पता रॉस एबोमिनेशन से मिशंस कैरी आउट करवाता है और उसके बदले में उसको राफ्ट से कुछ समय के लिए बाहर जाने देता है, जहां पर जनरल रॉस वोंग को बुलाते हैं क्योंकि वोंग बिना किसी के नजर में आए रॉस को राफ्ट से बाहर और अंदर ले जा सकता है। इसके अलावा हम लोगों ने वोंग और एबोमिनेशन के बीच में एक अच्छी सी दोस्ती टाइप की चीज भी देखी हुई थी, तो ऐसा लग रहा है कि वो ये चीज बहुत समय से करते आ रहे हैं। अगर हम एक पल के लिए मान ले कि एबोमिनेशन राफ्ट को तोड़ के वहां से भाग गया और फिर वोंग से मिला और वोंग और इन दोनों के बीच में दोस्ती हुई और ये दोनों एक साथ रह रहे थे, तो यहाँ पर एक सवाल उठता है कि अगर एबोमिनेशन जेल तोड़ के भागा तो ये खबर बाहर क्यों नहीं आई, और अगर ऐसा होता है तो रॉस की मैंने जितनी तारीफ अभी तक की है वो सब थू थू में बदल जाएगी। अर्थ में मौजूद एविल जादूगर के कांड को भी कवर अप करने के लिए गवर्नमेंट की तरफ से थोड़ा सा तो सपोर्ट लगेगा, जो कि एक अच्छा रीजन लगता है रॉस और वोंग के बीच में एक समझौते का। वैसे आई हाईली डाउट कि वोंग thunderbolts में होगा, बट मोडो के होने के बहुत ही ज़्यादा चांसेस है, क्योंकि दुनिया बदल रही है तो थ्रेट भी बदल रहे हैं, तो ऐसे में टीम में एक ऐसा अनएक्सपेक्टेड बदलाव भी अच्छा सरप्राइज रहेगा। As Doctor Strange Multiverse of Madness में ऑलरेडी ऐसे ऐसे थ्रेट के रूमर्स आ रहे हैं कि शायद ही वहां पे मोडो के लिए एक बड़ा रोल हो। ओरिजिनल थंडरबोल्ट के अंदर गोलायथ था, जो कि हमें MCU में एंटमैन एंड द वास्प में दिख चुका है, जिसके साथ घोस्ट भी थी। अब गोलायथ तो जायंट मैन जितना बड़ा नहीं हो सकता है, बट वो अपना साइज को अल्टर तो कर सकता है, जो कि उसने उस मूवी में बताया ही था। लेकिन गोलायथ को थोड़ा आउट ऑफ शेप देखने के बाद से मुझे ऐसा लगता है कि वो शायद तक ही thunderbolts के लिए एक अच्छा कैंडिडेट बने, बट उसके साथ जो घोस्ट मौजूद रहती है वो एक अच्छी कैंडिडेट बन सकती है, क्योंकि उसको बचपन से ही शील्ड ने ट्रेन किया है फाइटर बनने के लिए और उसके पास एक्सपीरियंस प्लस ट्रेनिंग दोनों है। इसके बाद बारी आती है उड़ने वाले सुपर हीरोज की, जिसमें व्हाइट विजन सबसे टॉप में आता है, क्योंकि बॉस वो कितना काम का है और कितना पावरफुल है ये मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा वल्चर को भी यहाँ पे लाया जा सकता है, बट क्योंकि वो स्पाइडी से एफिलिएटेड है तो आई हाईली डाउट कि वो इधर दिख सकता है। लेकिन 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 हाल फिलहाल में एक खबर आई थी कि वाकांडा फॉरएवर की शूटिंग वाले जगह पे वेल की एक्ट्रेस को देखा गया है, तो वहां से भी कोई ना कोई होगा, जो कि मुझे मोस्ट प्रोबेबली लग रहा है कि रिरी विलियम्स हो सकती है, क्योंकि वो भी वहीं से आने वाली है। thunderbolts एक ऐसी टीम है जिसमें ज्यादातर कैरेक्टर अपने पास्ट में किए गए कांड की भरपाई करने के लिए टीम में रहते हैं, तो मैं बिल्कुल भी सरप्राइज नहीं होऊंगा अगर उसमें हमें अपना विंटर सोल्जर ए के ए व्हाइट वुल्फ देखने को मिल जाए, जो कि कॉमिक्स के अंदर भी थंडरबोल्ट को लीड कर चुका है। प्लस भले ही thunderbolt में ज्यादातर विलन्स रहे हैं, बट उसमें हीरोज और एंटी हीरोज भी नजर आ चुके हैं, तो बकी की भी यहाँ पे पॉसिबिलिटी तो बनती ही है। येलेना इधर है तो टास्क मास्टर भी यहाँ पर हो ही सकती है, क्योंकि उसके जो स्किल सेट्स हैं वो बहुत ही काम के हैं एंड उनको तो उसके डैड ने ऐसा बना दिया है कि अब वो शायद ही अपनी नॉर्मल जिंदगी जी पाए, तो उसकी जगह thunderbolts में बन ही सकती है। अभी तक तो हम लोगों ने जिन कैरेक्टर्स को लेकर डिस्कशन किया कि वो यहाँ पे हो सकते हैं, वो सब हमें MCU में दिख चुके हैं। अब हम उन कैरेक्टर्स के बारे में बात करते हैं जो कि MCU में नहीं दिखे हैं लेकिन दिख सकते हैं, जिसमें से सबसे पहले आते हैं जनरल रॉस का रेड हल्क वाला वर्जन, जिसका ओरिजिन स्टोरी हमें शी हल्क में देखने को मिल सकता है। फिर बारी आती है नेटफ्लिक्स के पनिशर का, क्योंकि इस thunderbolt में एक भी एंटी हीरो मौजूद नहीं है। और इसके बाद आता है last but not the least Deadpool, जिसके दिखने के चांसेस तो ना के बराबर है, बट अगर वो आ जाए तो क्या ही मजा आ जाए। अब अगर डेडपूल MCU में आता है तो उसको डायरेक्टली तो एवेंजर्स में नहीं दिखा सकते, तो बेटर होगा कि thunderbolts में पहले दिखाएं और उसके बाद से उसको MCU में इंट्रोड्यूस कराएं। सो गाइस, आपको क्या लगता है कि MCU वाले thunderbolts में कौन-कौन होगा और आप किन-किन को देखना चाहते हैं? अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और अगर बुरा लगा हो तो डिसलाइक करें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आप पुराने हैं तो प्लीज चेक कि आपने बेल आइकन दबाया है या नहीं। अगर आपने दबा दिया है तो वेल एंड गुड, और अगर आपने नहीं दबाया है तो उसे दबा दे ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपको जाए। इसके अलावा हमारे चैनल का एक छोटा सा मोटो है, लोगों की मदद करें, अपना ख्याल रखें एंड कीप मूविंग फॉरवर्ड का रट लगाकर आगे बढ़ते रहे। Thank you for watching this video, stay tuned.